तो इस ग्यारा अध्याय में अभी तक जो कुछ भी हमने चर्चा किया, कृष्ण भगवान ने अपने बारे में जीवात मौं के बारे में, काल के बारे में, कर्म के बारे में, प्रकृती के बारे में बहुत सारा ज्यान दिया है और एक-एक अध्याय को एक-एक सब्जेक्ट लेकर आगे वरते हुए डिसकस कर रहे है भगवान, श्रीकृष्णा और अर्जुन के बीच में तो आप सभी लोग शायद जानते हैं या फिर से मैं एक बार याद दिला देता हूं कि भगवद गीता में पांच subject matters है पांच तत्वों के बारे में वर्मन है वह भगवान, दूसरा है जीवात्मा, तीसरा है प्रकृति, चौता है काल और पांच्वा है कर्म तो इस सबील चीजों का वर्णन कहीं न कहीं भगवत गीता में आता है, कभी-कभी एक अध्याय में एक ही फोकस रहता है, लेकिन पूरी तरीके से भगवान ये पान सब्जेक्ट माइटरों का डिसकेशन, चर्चा इन सारे अध्यायों में कर रहे हैं तो अभी हम देखे दे हैं, अभी तक हमने क्या देखा है, कि भगवान अर्जुन को नवे अध्याय में यहाँ शिक्षा दिया है, कि तुम मेरी भक्ति करो, मन मना भव मत भक्तो, मत जिया जी माम नमस कुरू, मामे वाइश्य स्युक्त्ववावम, आत्मा नाम मत पराया नहा फिर दस्वे अध्याय में प्रिष्ण भगवान ने अर्जुन को उपदेश जिया, कि अगर तुम मेरे आईश्वरियों के बारे में जानोगे, तो तुम अच्छे से भक्ति कर सकते हो, और मेरी बारे में जानोगे, तो और अच्छे से अपने मन को मेरे में निवसित कर सकत इसलिए दस्वी अध्याय में प्रिष्ण भगवान ने इपने स्वयम के आईश्वरियूंग के बारे में कहा है। ग्यारवय अध्याय में तो अर्जुन को तब तक शार्चातकार हो गया था कि कृष्ण ही परम भगवान है लेकिन देखिए सामान ये व्यक्ति को प्रूफ चाहिए होता है प्रूफ मतलब what do you say evidence चाहिए होता है कि यही भगवान है परना कोई भी कहने के लिए बहुत आसन है कहने के लिए मैं भी बोल सकता हूं कि मैं भगवान हूं या कोई भी आड़ा तेड़ा व्यक्ति बोल सकता है कि मैं भगवान हूं आज से तो अरजुन ने सोचा कि भगवान को ये जरूरी है या बाकी लोगों के लिए जरूरी है कि भगवान क्या है भगवान कोई चीप विक्ति नहीं है कि कहीं भी पैदा हो जाए और कहीं भी बोल दे कि हम भगवान हैं चार पांच जस लोग मान ले इनको कि भगवान है तो भ दिन चाहते थे कि भगवान की परिभाशा और भगवान का जो स्तर है वो एक सामानी विक्ति का ना हूँ इसलिए जब भगवान ने अपने आश्वरियों का वर्मिन किया तो अर्जुन ने पूचा है भगवान इस आश्वरियों को दर्शन में साक्षात से देखना चाहता कि आप कितने महान और विशाल है तो तब जाकर कृष्ण भगवान ने अर्जुन को अपना विराठ रूप दिखाया जिस विराठ रूप में भगवान ने सारे भ्रह्मानों का शिर्ष्टी करता समहार करता सहस्त्र हाथ, thousands of hands, thousands of legs, सर्वव्यापी, काल का स्वरूप, सारी देवी देवतागन उसमें समाहित हो रहे थे भगवान के विश्वरूप में और कई-कई भगवान के मुखों, thousands of faces थे भगवान के और कई-कई faces हो में, कई-कई मुखों में ये देख रहे थे अरजुन कि इस महा भारत के युद्ध में जो कोई भी समाहित हो रहे थे उनको मार कर वो भगवान अपने मुख के अंदर ले रहे थे तो एक तरफ से देखा जाया तो ये विश्वरूप का जो दर्शन था वह थोड़ा भयानाक दर्शन था उर्जुन को तो कोई भी वेक्ति अगर कहता है कि मैं भगवान हूं तो उनको अपना विश्वरूप का दर्शन करवाना चाहिए जち से किसी को भी आम भगवान नहीं माम सकते ह podcasts I see वार एक भागवान नाम के लिए भगवान थे भारत देश में ऑं अई तो उन्होंने बुला दिया सभी लोगों को कि आज इस जगा पर समाइत हो जाईए हम आपको विश्वरूप का दर्शन दिखाएंगे तो सभी लोग समाइत हो गये थे उनके भगत और जब भगवान आये थे अपना विश्वरूप दिखाने के लिए तो आये कार से उतरे और कार से उतर कर आकाश के उर थोड़े देखने लगे और फिर चल पड़े किसी को विश्वरूप का दर्शन नहीं हुआ कम से कम भगवत गीता में कृष्वरूप दर्शन हुआ वो अर्जुन को दिखाई दिया कुछ-कुछ प्रमुग देवी देवताओं को दिखाई दिया और संजय को भी दिखाई दिया तो जब फिर से वो भगवान को पूछा गया भगवान आपका विश्वरूप दर्शन हमें नहीं दिखाई दिया तो भगवान मुले आज का मौसम खराब था इसलिए हमारा विश्वरूप दर्शन नहीं दिखाई तो ऐसा कौन सा भगवान है जो मौसम से प्रभावित हो जानना चाहते हैं तो ऐसे ही किसी को भी हम भगवार नहीं मानना चाहिए जब तक वो विश्वरूप का दर्शन ना दिखाए तो विश्वरूप दर्शन बहुत ही विशाल था अर्जुन को अपने दो आंखें वस नाट सफिशन्ट अर्जुन को दो आंखों से वो समाहिद अनंत था उसका आजी नहीं दिख रहा था इतना विश्वरूप थह विश्वरूप का तो जब अर्जुन ने भगवान के विश्वरूप को दर्शन कर लिए थे तो अर्जुन भाई मीत हो गय थे तो भयानक रूप था और दूसरा ये था के अर्जुन प्रिश्ण भगवान तो मेरे मित्र जैसे हमने उनके साथ व्यावार किया। कभी खेलते थे, खेल गुद में क्रिश्ण भगवान की उपर चड़ जाते थे, हात खीशते थे, पीछे से आलालंगन करते थे, साथ में खाना खाते थे। तो इतने महान पूरुष के साथ मैं ऐसे एक साधारन वेक्ति की तरह बरताव किया हूँ, मैं अभी तक क्रिश्ण से। तो दोनों कारण के वजए से अर्जुन डर जाता है। तो इसलिए जो विश्वरूप का दर्शन होता है, जो भक्त लोग होते हैं, उनको उतना प्रिय नहीं लगता है, क्योंकि वो इतना भायानक रूप दिखाए दिये थे, क्रिश्ण बगवान ने। तो इसलिए जब भी हम पूजा करते हैं, तो हम विश्वरूप के दर्शन को पूजा नहीं करते हैं। तो यह जो रूप होता है भगवान का, चतुर भुज रूप या द्वी भुज रूप, नॉर्मल हुमन बिंग का रूप, यह भक्त उनको प्रिय होता है। तो इस प्रकार कृष्ण भगवान ने यह नहीं कहा कि सिर्फ मैं भगवान हूँ, सिद्ध करके भी दिखाया। तो इसलिए जो कुछ भी आजकल के लोग, आजकल के समाज में मैं नहीं जानता हूँ, कितने लोग आज भी बोल रहे कि मैं भगवान हूँ, ऐसे लोग जो कुछ भी बोलते हैं तो उनको पूछना चाहिए, आपका विश्वरूप दिखाईए, आपका चतुर भुज देवकी के घर्व से, तब कृष्णा भगवान, देवकी मैया और वसुदेव को अन्फिदेंस, विश्वास जताने के लिए सर्वप्रसम चतुर भुज रूप दिखाए, कि मैं ही भगवान हूँ, आप लोग चिंता मत किजे, आपकी पेडाओं को हरने के लिए मैं आ गया तो अगर कोई विक्ति बोलता है कि मैं भगवान हूँ, तो उनको बोलना चाहिए कम से कम चतुर भुज रूप दिखा देजिए, तो ये भगवान को आइडेटिफाय करने के लिए इजी हो जाएगा, वरना नार्मल विक्ति कोई भी बोल सकता है, मैं भगवान हूँ, भग भगवान ने चाहा कि मैं विश्वरूप दिखाऊं, ताकि लोग समझ पाए कि भगवान कौन है, तो जब विश्वरूप का दर्शन दिया, भगवान अर्जुन थोड़ा विस्मित हो गय थे, डर गय थे, तो उसके बाद में अर्जुन प्रश्न पूछ रहे क्रिश्न उपासक होते हैं, जो परमात्मा पर कभी ध्यान करते हैं या अव्यक्त भ्रह्मन पर ध्यान करते हैं, क्या वो लोग बैतर है क्रिश्न या मैं जो आपके चतुर्भुज रूप या जो भुज के रूपों को उपासना करता हूं, मैं बैतर हूं, तो अर्जुन स्वायम जा तो आज का डिस्कुशन जो बारवाद्या है उससे स्टार्ट करने से पहले प्रार्थनाएं करेंगे, सुरी मैं भूल गया, तो दो मिनेट प्रार्थनाएं करेंगे, ओम ज्यानति मिरांधस्या ज्यानान जनाशला कया, चक्षुरुन मिरितं येना, तस्मै श्री गुर वे नम्हा, श्री चैतन्यम अनुभिष्टं स्थापितं येन भूतले, स्वयं रूपा कदावयं, गदाती स्वापदांतिकं, वंदेहं श्री गुरो श्री उता पदकमलं, श्री गुरुन वाइष्नवा मस्चा, श्री रूप अगरजतं स्थागन रगुनातान जम्हें टंस जीवं, साधवतं सावदूतं परिजवन सहितं कृष्ण चैतन्य गदेवं, श्री राधार कृष्ण पादान स्थागन येना श्री विषाखान विष्ठान विष्वा न श्रीमते वक्ति वेदांत स्वामी नितिनामीने नमस्ते सरस्वते देवे गौरवानी पृचारिने दिर्विशेष शुन्यवादी पास्चाक्य देशितारिने जय श्री कृष्ण जैतन्या प्रभू नित्यानन्द श्री अद्वाइत अगधाधार श्रीवास अधिगोर भक्त बंदा हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 रामा हरे रामा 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 हरे हरे कृष्णा तो आज का हम बारवे अध्याय का चर्चा इधर से शुरू करेंगे 12 चाप्टर है अर्जुन प्रश्न पूछ रहे है प्रिश्न भगवान से एवं सतता युक्ता ये भक्त्यास्त्वाम पर युपासते ये चाप यक्षरम अव्यक्तम तेशाम के योगी वित्तमहा अर्जुन ने पूछा जो आपकी सेवा में सदैर्ट अत्तर रहते है या जो अव्यक्त निर्विशेश भ्रह्म की पूजा करते है इन दोनों में से किसे अधिक पूर्ण या सिध्ध मांगना चाहिए तो अर्जुन ये प्रेश्ण पूछ रहे हैं अपने स्वयम के लिए और सारे भक्तों के लिए तो देखिए कभी-कभी जो कृष्ण भगवान का रूप जिनको सौम्य नहीं लगता है वो लोग क्या करते हैं वो लोग मेडिटेशन करवाते हैं लोग उसे और वो एक बार म ऐसे ही किसी मेडिटेशन सत्र में गया था कि देखने के लिए वो करवाते क्या है तो एक बहुत बड़ा हॉल था और उसमें लोग दो घंटा कभी-कभी-कभी चार घंटा ऐसे ही बैठके कि बिना कुछ भी बताए मौन रहकर ध्यान करते हैं तो उनको पूछा आप ध्यान किस पर कर रहे हैं वो बोलते हैं हम ध्यान कर रहे हैं कि हमारा ध्यान किसी पर भी ना हो do not meditate on anything हमारा ध्यान को हम किसी पर भी ध्यान के इंदरिट नहीं करने का प्रयास कर रहा है तो यह बहुत ही कठिन प्रयास होता है कि don't think about anything तो आप यहीं सोच रहे कि मुझे किसी के बारे में नहीं सोच रहा है तो यह सोच तुमारे मन में है तो मन की इच्छाओं को या मन के thoughts को सोच को आप जीरो नहीं कर सकते हैं वो बहुत ही मुश्किल है आप कितने देल तक ऐसे कर सकते हैं तो यह अव्यक्त भ्रमवादी जो भगवान की उपासना ऐसे करना चाहते है कि हम भगवान को अव्यक्त मानेंगे या भगवान को सर्वव्यापी मानेंगे तो ऐसे उपासकों की क्या दशा है और मेरी क्या दशा है ये भगवान को कृष्ण भगवान ने प्रश्ण पूशा तो इसका जवाब दे रहे है ये भाक्तियोग में इस अज्जाय को इसलिए भाक्तियोग कहा गया है क्योंकि भगवान ने इधर क्लियर में भगतियोग क्या है भगतियोग श्रेष्ट कैसे है और भगतियोग में हमको करना क्या है तो ये प्रिष्ण भगवान उपुदेश दे रहे है तो दूसरा दिया है स्वारी दूसरा स्लोक है इधर प्रिष्ण भगवान आंसर दे रहे है श्री भगवान ने कहा जो लोग अपने मन को मेरे साकार रूप में एकागर करते है और अत्यन्त श्रद्धा पूर्वक मेरी पूजा करने में सदय लगे रहते है वो मेरे द्वारा परम सिध्ध माने जाते है लेकिन जो व्यक्ति अपनी इंद्रियों को वश में करने करके तथा सबों की प्रती समभाव रखकर परम सत्य की निराकार कल्पना में अंतरगत उस अव्यक्त की पूरी तरह से पुजा करते हैं, जो इंद्रियों की अनुभूती के परे है, सर्वव्यापी है, अकल्पनिय है, अपरिवर्तनिय है, अचलतता ध्रू है, वे समस्त लोकों की कल्यान संलगन रहकर अंततह मुझे प्राप्त करते हैं. At last they achieve me. जो अव्यक्त की उपासना करते हैं, वो भी कृष्ण भगवान को ही प्राप्त करते हैं. कोई पूछ सकता है कि अव्यक्त की उपासना करने वाले भी अंत में कृष्ण भगवान को ही प्राप्त करते हैं, भक्ति लोग भी, भक्तियों की भी कृष्ण भगवान में प् जल्पना भी नहीं कर सकता है उनके हम उपास में तो देखिए आप कभी-कभी कोई metropolitan city जाते हैं बहुत बड़ा building रहता है 50 मंजिल या कभी-कभी 100 मंजिल का building रहता है जिससे आप जाते हैं लिफ्ट का बटन डबाते हैं लिफ्ट ग chat एक और लिफ्ट से उपर जाते हैं 50th school को कि एक फ्लोर तीन चर्ड़ने के बाद आपको श्क्किल होने लगता है पीर छाउन्ते फ्लॉर के आने के बाद पूछनेे कि Direi Love कहां है हुआ ही विक्टिय ऐसा होगा कि पूरा हंडर्ड फ्लॉर चरते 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 जाय का बहुत मुष्किल होगा कोई मुष्किल को इधर कृŠ्षा भगवान गहरा रहे वो जो दूसरा मार्ग है अव्यक्त का मार्ग है वो बहुत ही मुश्किल है फॉर्थ इस फिफ्ट वर्स क्लेशो अधिकरास्तेशाम अव्यक्ता सक्तचेतसाम अव्यक्ता ही गतिर धुकम देहवाद भी लोवाप्यते तो क्रिश्न बगवान कह रहे हैं जिन लोगों के मन में मन परवेश्मयर के अव्यक्त निराकार स्वरूप में प्रति आ सकत है उनके लिए प्रगती कर पाना अत्यंत कष्ट प्रदख है आप देखेंगे आप थोड़ा CDA चड़ने के बाद आपको बहुत मुश्किल होने लगता है तो अव्यक्त पर ध्यान करना स्टार्टिंग में अगर वो ले भी ले कुछ देर के बाद उसे बहुत मुश्किल होने लगता है क्योंकि अपने मन को तुम मन की इच्छाओं को या इंद्रियों की कार्यों को तुम जीरो नहीं कर सकते हैं एक ही जगा पर वो लोग मेडिटेशन में सिखाते हैं कि आपको 8-8 घंटा बैटना है तो ऐसे मेडिटेशन करने वाले जब फेल हो जाते हैं तो फिर बाद में बोलते हैं कि ठीक है आप निराकार भ्रह्मा पर ध्यान की इंद्रित नहीं कर पारे तो अपने स्वास पर ध्यान की इंद्रित करते हैं तो अपने स्वास पर भी ध्यान केंड़ित करते हैं करते हैं बहुत करने के बाद वो फिर से उससे भी कष्ट प्रदक हो जाता है तो उसके बाद में एदर वो मार्ग को छोड़ देते हैं या उनमें सफलता प्राप्त नहीं होती है मन की शांती नहीं मिलती है तो इसलिए कृष्ट भगवन कहते हैं अव्यक्ता ही गतिर धुकम अव्यक्त जो उपासक है उनका गति दुखम ही है वो दुख भोगएगा यह भोगएगा क्यूंकि देह वाद भी रवापेते हमें एक देह है और हमारे देह की इंद्रिया है ये कृष्ट भगवान कह रहे है बारवय अध्या में और कह रहे है लेकिन जो कोई भी मेरी भक्ति में लगे है उनको मही उधर इसलिए कर देता हूं जैसे इसलिए कर देता हूं इजर देखिए शब्द का उप्योग किया गया है ये श्लोक आप देखेंगे ये तो सरवानी कर मैश सन्यस्यमत परहां, अननियवाईन योगेना मध्यायंते उपासते, तेशाम अहम समुधधरता, मुठ्यिसमसार सागराद, भवामी ना चिरापाता, मैया अवेशिते चेहतसा तो ये मृत्य समसारा सागर जो है उनसे में हम समुधरता समुधरता में उद्धरता में डेलिवर करना या उद्धार करना समुधरता समें इजी ली आसानी से मैं उनको मुक्त कर देता हूं मुक्ति प्रदान कर देता हूं जैसे आप लिफ्ट में जाएंगे और बटन खड़े रहना, उतना Amazing Krishna भगवान अपने परसनल उपासक, मतलब जो यह तो Sarwani कर्मानी, सारे कर्मों को म्हरे में निवसित करके, अन्यावेना योगेना, मेरे भग्तियोगा मैंनन ये योगा, मैंनन ये योगेना मैं भक्तियोगा, वक्ति होगे में लगे रहोगे तो उनको मैं easily जैसे lift में चड़ते ही कैसे easily आप उन्चा स्तर में चले जा सकते हैं वहां तक चले जा सकते हैं तो मेरी भक्ति में तुम लोगों को क्या-क्या करना है ये कृष्णा भगवान आठवे श्लोक से लेकर बारवे श्लोक तक एक्स्प्लेन करते है कि क्या-क्या विक्ति को करना चाहिए लेकिए ये अध्याय में सिर्फ 2 श्लोक है 20 श्लोकास है ज्यादा नहीं है लेकिए ये जो आगे 8, 9, 10, 11, 12 श्लोकास है इसमें क्रिष्णा भगवान कह रहे है मेरी भक्ति में तुम ये करो क्या करना है मैयेवा मनाधस्त्वा मै भुद्धिम निवश्या निवश्यस्यसि मैयेवा अथा उर्धम न सम्षया तो इसका simple translation है simple अनवाद है क्रिष्णा भगवान कह रहा है मुझे भगवान में अपने चित को स्धिर करो अपनी सारी भुद्धी मुझ में लगाओ इस प्रकार तुम निस्सन देह मुझे सदय वास करोगे मुझ में सदाई वास करोगे तो इसमें कृष्णा भगवान बोल रहा है कि मेरी भक्ती में तुम अपना बुद्धी को लगाओ Intelligence मैं बुद्धिम निवेश यहा तो यह अपना बुद्धि को कैसे लगाते है एक तो हम शास्त्रों को पढ़कर भगवान को समझने का प्रयास करेंगे यह भी निवेश श्यसी मैयेवा है मैं बुद्धिम निवेश यहा है या कभी-कभी अपने बुद्धी से हमको कृष्णा भगवान में कैसे युग्त करवाना चाहिए यह भी हम सोच सकते हैं जैसे उदारन के लिए हमारे एक वरिष्ट भक्त ने हमें यह आइडिया दिया था यह सोच दिया था कि आजकर सब कुछ जूम पर हो रहा है बच्चों का स्कूल बंद हो चुका है लोग घर पर ही बैटे हैं उनको मंदिर बुलाना मुश्किल है कुछ कुछ लोग नहीं आना चाहते है यह काल के वज़े से तो क्यों ना हम यह उनलाइन प्रोग्राम शुरू करें जिससे लोग घर में बैटके भी भगगगीता के बारे में सुन सकें तो यह एक तरीक एका बुद्धी योग है अपने बुद्धी इंटलिजन्स को यूज करके यह योजना बनाए कि लोगों तक कृष्ण को कैसे कहुँचा है मही बुद्धिम निवेश यहा तो इस प्रकार हमें बुद्धी का इस्सेमाल करना है कि कैसे हम कृष्ण भगवान के भग्त बन सके कैसे हम अपने कारिय भी जो हमारे नियत कार्म है उससे भी कैसे हम पूरा कर सके जैसे हमारे जब हम बंबय में रहा करते थे हमारे बहुत सारे भगतों का कारिय बंबय और डिल्ली में रहा करता था तो जब भी वो डिल्ली जाते थे एक दो दिन का समय और ले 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 थे थे बिजनेस कार ये से भी दिल्ली जाते थे तो एक दो दिन का और समय ले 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 थे क्योंकि दिल्ली से वृंदावन जादा दोर नहीं है अपना कारे करने के बाद एक दो दिन का समय मिलके है तो बुर्णदावन जाकर कृष्ण भगवान की लीला स्वलियों का स्मराण कर सके तो इसलिए आपके मन में अगर ये बुद्धी योग का निवेश हो चुका है तो आप अलड़ी सोचने लगेंगे कि मैं नियत कर्म को कैसे अपने नियत कर्मों को ऐसे डिजाइन करूँ ताकि मैं कृष्ण की भग्ति में और जोड सकूँ तो ये कुछ मैं उदारन दे रहा हूं कैसे हम भग्ति योग में अपना बुद्धी को निवेश कर सकते हैं अगर तुम अपने मन को मेरे में स्थित नहीं कर पा रहे हो यदि तुम अपने चित को अविचल भाव से मुझ पर स्थिर नहीं कर पा रहे हो तो बुद्धी योग के विधी विधानों का पालन करो इस प्रकार तुम मुझे प्राप्त करने की चाह उत्पन करो तो देखिए भक्तियोग में भी कुछ-कुछ स्तरे हैं ऐसे नहीं कि भक्तियोग में सभी लोग एक ही स्तर पर है तो भक्तियोग में सरवप्रथम इधर कृष्णा भगवान कह रहे अपनी इंटेलिजेंस को यूज करो Use your intelligence, बुद्धी योगा, मैं बुद्धी मिवेश है तो देखिए भक्ति योग में क्या है ऐसे नहीं कि जो highly qualified नहीं है उसको reject कर जया जाता है जिसकी योग्यता नहीं है उसको तिरस्कत नहीं किया जाता है जैसे मैं इससे पहले भी और गीता सारम में कह रहा था भक्ति योग में जुड़ने के लिए कोई भी योग्यता, महान योग्यता रहने की ज़रूरत नहीं सिर्फ श्रद्धा काफी है तो अगर कोई कह सकता है देखिए मैं इतना intelligent नहीं हूँ मेरे पास इतनी बुद्धी नहीं है और बुद्धी है तो भी मैं उसे एकाग्र चित करकर भगवान के भगवान के मन, भगवान को उपासन करने में मैं एकाग्र नहीं कर पा रहा हूँ तो कृष्ण भगवान कह रहे है डोंट वरी, उतना चिंता मत करो तो नेक्स्ट कार ये करो, क्या है नेक्स्ट कार? भगवान के विधी विधानों का पालन करो तो भगवान के कही सारे विधी विधान है, जैसे आप हमारे सत्र में जुड़े है, आपको अभी पता चल गया होगा कई सारे विधिविदान हैं, चैंटिंग करना है, अगवान का नाम स्वरन करना है, कुछ-कुछ नियम है उसको पालन करना है, जैसे मानसाहर नहीं करना है, जूद मतलब गैंबलिंग जूद नहीं करना है, छल से धन नहीं कमाना है, या मदिरा पान नहीं करना है, तो ये सब बक्ति योग के विधी विधान है। ऐसे आप देखेंगे तो एक एक बहुत सारे विधी विधानों का वर्नन किया गया है और 64 विधी विधान का वर्नन किया गया है। दिन के 15 मिनट भगवान को औरपित करता है जब करने में। वो भी एक विधी विधान है। चांटिंग पांच विधी विधानों जो सर्व प्रमुख है। उसमें सर्व प्रतम है श्रवनम। श्रवनम मतलब भगवान का भगवान के बारे में सुनना। कीर्टनम मिन्स जब कर या भगवान का किर्टन करना तीसरा है भगवान के अर्चे विग्रह का उपासन करना चौता है भगवान के भक्तों का संग करना अगर आपके पास भगवान का विग्रह भी नहीं है तो आप भगवान का एक फोटो लगा सकते है और ताकि हमें भगवान का स्मरन हमेशा रहे जहाँ पर क्रिष्च्छन भगवान लीलाए तो बहुत ही उंचे स्तर पर पहुंच सकता है भगतियोग में तो कोई बॉल सकता है देखो मुझे विदी विजानों का पालभी करनावी मुश्किल है तो हमें क्या क्या जबensa किए कोई कोई बौल सकता है देखो आपने तने नियम बता दिये की कि सुभा उठना है, जब करना है, कभी-कभी लोग बोलते हैं, आप कांदा लस्म, प्याज लस्म भी नहीं खाना है, ये तूमच हो गया, ये सब चीजे हमसे नहीं उपाएगा, तो ये ऐसा नहीं कि वो भी तिर्यस्पित लोग है, कि वो कुछ नहीं कर पाएंगे में, तो कृष्ण भगवन आगे कह रहा है, अभ्यास योपी असमर्तों सी, मत कर्मा परमो भवा, मदर्तम अपि कर्मानी, कुर्वन सिध्धि मवापे सी, तो फस्टो कृष्ण भगवन ने कहा कि तुम अपने बुद्धी को मेरे में निवेश करो, use your intelligence, because जैसे मैंने कहा है आप दूसरे आध्या में भी देखा होगा, इंद्रियों का स्वामी होता है मन, और मन का मास्टर होता है बुद्धी, तो अगर बुद्धी निवेश हो जाता है कृष्ण भगती में, तो आटोमेटिक मन निवेश हो जाता है, आटोमेटिक इंद्रिया निवेश हो जाती है तो सर्वप्रतम भुद्धी को यूज करना का प्रयास करना चाहिए अगर वो नहीं हुआ अगर वो स्तर पर तुम नहीं पहुंच पाए तो भक्तियोग के विधी विधानार सक करो अगर वो भी नहीं कर पाए तो अभी आगे कृष्ण मगवान कह रहें क्या कर सकते हो तुम अभ्यास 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 असमरतोसी वो क्या है देखते हैं यदि तुम भक्तियोग के विधी विधानार विधानों को भी अभ्यास नहीं कर सकते तो मेरे लिए कर्म करने का प्रयास करो क्योंकि मेरे लिए कर्म करने से तुम अवस्त या स्थिध्धी को प्राप्त कर सकोगे तो मेरे लिए कर्म करना क्या है भगवान कह रहे है work for me just try to work for me तो भगवान के लिए कार्य करना क्या है हम इसका एक उधारन देंगे उधारन के लिए अगर कोई वेबसाइट डिजाइनर हो वेबसाइट का डिजाइन करने का कार यह है उसका उसको बोल दिया जाए मन बुद्धी को भगवान में निवेश करो भगवान का स्वरुख को उपर हमेशा ध्यान करो उससे नहीं हो पा रहा विधी विजानों का पालन करो सुबह में उठो यह सब लंबा लिस्ट दे देंगे 64 आइटम्स का वो बुलेगा यह भी मेरे से नहीं होगा तो भगवान के लिए कार यह करो मेरे लिए कार यह करो या कोई लेबर है लेबर मतलब जो मैसेनरी वर्ख करता है जो कंस्ट्रक्शन इमारत की शुष्टी में कार यह करने वाला व्यक्ति है वो भगवान के मंदिर के शुष्टी के लिए कार यह करे देखिए उसमें भक्तियों के विधी विधानरत नहीं है पूरी तरीके से भगवान के स्वरूप के उपर बुद्धी का एकागर करके उसमें लगाना नहीं है लेकिन वो जो कार्य कर रहा है वो भगवान के लिए कार्य कर रहा है या बहुत सारे चीज है क्लीनिंग करना चाह कई सारे कार्य लगते हैं एक मंदिर को चलाने के लिए भगवान का कार्य को चलाने के लिए कई सारे कार्य लगते हैं तो वो कार्य को डाइरेक्टली करना यह भी भक्तियोग है और भगवान कहा रहा है यह से भी तुम सिद्धी प्राक्ट कर सकते हो ऐसा नहीं कि यह किसी भी तरीके से lower है एक तरीके से देखा जाए तो lower है लेकिन वो कारिये में तुम लगे रहोगे तो एक दिन वो भी शिद्धी प्राप्त कर लोगे तो देखिए एक चैनल होता है एक फार्मुला होता है कि अव्यक्त आ सकत जो अव्यक्त व्यक्ति हो जो स्टेप बाई स्टेप मुश्किल बहुत कटिनाई से क्रिष्ण भगवान की प्राप्त करता हो लेकिन यह जो कारिया बोल रहा है 12.9 12.10 12 आजया के नवया आठवेश ल कारियों में देखेंगे कृ भगवान का involvement भगवान का जो भक्तियोग से है वो direct है बद्धी को लगाए भक्तियोग के विधि विधानों में हो या भगवान के लिए कारिय करना हो इसमें directly कृष्ण भगवान के लिए कारिय कर रहा है और जो अव्यक्त के उपासक है वो Constant nous क जो कठिनाई प्राप्त होती है उसको त्याग करके कई कई सारे दुसरे दुसरे कारिये करते हैं जैसे वो सोचते है कि गरीबों को खाना खिलाना चाहिए और गरीबों को कपड़ा देना चाहिए समाज को सच करना चाहिए रोडों को साफ करना चाहिए यह डेफिनेटली अच तो नेकस्ट बहगाद और उसके आगे भी बढ़ रहे हैं हावेवर ये ग्यारवा श्लोक है अतेटत अप्या सब्तोसी कर्तुम्मद योगम आशुतह सर्वकर्म फलत्यागम तथा कुरू यथात्तमान तो कोई-कोई बोलता है कि देखे आप बोल रहे हैं मंदिर के लिए कार्ये कर रहे हैं दिल में ले लिए बहुत दूर है उधर तक आकर मुझे कार्य करना मुश्किल है या कोई सच में कार्ये नहीं कर पासकता है डाइरेक्टली भगवान के लिए तो उसके लिए क्या वो तिरस्कृत है वो क्या भक्तियोग में आगे नहीं बढ़ सकता है बगवान बुल रहे हैं नहीं किन्तु यदि तुम मेरे इस भवामृत में कर्म करने में असमर्त हो तो तुम अपने कर्म के समासित फलों को त्याग कर कर्म करने का तथा आत्मस्तित होने का प्रेयत्म करो अगर तुम डाइरेक्ली मेरे लिए कर्म नहीं कर रहे है तो तुम्हें जो कर्म करना है करो लेकिन वो जो कर्म का फल आएगा उसको तुम मुझे में उप्योग करो यह से कोई सपोस जैस्स एक्जाम के लिए कोई साफ्वेर इंजिनियर हो और उसका कोई डाइरेक्ली कार्य भगवान की सेवा में नहीं लग सकता है तो ठीक है तुम उसका कार्य करो लेकिन कार्य करने के बाद तुम्हें उसका फल मिलता है वो फल को त्याग करने का मतलब क्रिश्ण भगवान की सेवा में आप्पित करो उसका डोनेशन करो तो इससे भी तुम सिद्धी पासकते हो ऐसे नहीं कि तुम इससे सिद्धी नहीं पासकते हो तो हर चीज से सिद्धी प्राप्त करने का सवभा की सभी को है सबसे सरुप्रत में भुद्धी को निवेश करो भक्तियोग के विदी विदानार तुपे करने का परयास करो, वो भी नहीं कर पहे, मेरे लिये करम करो, वो भी नहीं कर पहे, जो करम कर रहे हो, उसका कर्म फलीत्याग करो. तो आगे देखते हैं और कृष्णा बगवान क्या कहते है श्रीयोही ज्ञाने अभ्यासाथ ज्ञानात ध्यानम विशिश्यते ध्यानात कर्मफलत त्यागी त्यागा शांतिर अनंतरम तो कृष्णा बगवान कह रहे है यदि तुम यहाँ अभ्यास नहीं कर सकते तो ज्ञान की शीलन में लग जाओ लेकिन ज्ञान से श्रेष्ट ध्यान है और ध्यान से श्रेष्ट कर्म फलों का परित्याग क्योंकि ऐसे त्याग से मनुष को मनह की शांती प्राप्त होती है तो देखिए कृष्ण भगवान क्या कह रहा है जो अपना कर्म करके कर्म का फलों का त्याग करते है वो ध्यान योगी ज्यान योगी से भी बहतर है क्योंकि वो डिरेक्ली मेरे सेवा में लगा है उसका कर्म फलों मेरे सेवा में लगा है लेकिन अगर तुम सुष्ट को ज्यान का प्राप्त करने का प्रयास करोगे या यह दिन भर इसी में लगए रहोगे कि matter जड़ वस्तु क्या है और आत्मा वस्तु क्या है देखेंगे आप कभी के भी देखेंगे scientist लोग किसी जड़ वस्तु के बारे में समझने के लिए पूरा research कर लेते है कि एक छोड़ा सा कार यह कैसे होता है एक एक आटम कैसा है पूरे जड़ वस्तु पे पूरा ज्यान अपने समासित कर लेते है उससे भी श्रेष्ट वेक्ति विवो है जो कर्म करके कर्म फल का त्याग क्रिश्न वगवान को दे रहा है यह कोई ध्यान योगी रहता है बहुत-बहुत सालों तक ध्यान करता है उससे भी श्रेष्ट है कर्म फलों का त्याग करना तो जो कोई भी दूसरे योग पद्धतिया है यह कर्म त्यागी विक्ति बहुत ही उन्चे सर में बताया गया है तो जैसे मैं कह रहा था I don't know मैंने तीसरे अध्याय का गीता सार आप लोगों को से चर्चा कर रहा था किसी और के साथ चर्चा कर रहा था बले हम कहते हैं कर्म योग जो भक्ति योग होता है वो सारे योगों का समाश्यूत योगा है इसके कर्म योगी भी अगर कोई व्यक्ति है तो ऐसा नहीं कि वो नीचा स्थर है अगर कर्म योग के द्वारा भी तुम भक्ति योग के उन्चे स्थर तक पहुंच सकते हो ध्यान योगी से भी ध्यान योग से भी पहुंच सकते हो लखिन वो मुश्किल कार्य है शिक्स्त चाप्टर में अर्जुन ने भी कहा, आपने जो ध्यान के बारे में कहा, वो मेरे लिए मुश्किल है, तो कृष्ण बगवान कहे रहे हैं, वो मुश्किल कार्य भी है, और उससे श्रेष्ट है कर्म योग, कर्म फलत्या योग, तुम वो करो, वो बेटर है, और वो कर्म फलत्यागी है, उसके करना भी उजी है, और वो श्रेष्ट भी है, ध्यान योगा से, जो जंगल में जाकर, एक पैर पे खड़े होकर, कुछ भी नहीं खाकर, ऐसे जो ध्यान योगी है, उससे बेटर है जो कर्म फल अत्यागी है, तो हमें निश्य रूप से यही सोच लेना चाहिए, कि हम कम से कम यह स्थर पर आना चाहिए, कि हमें अपना कर्म का फल भगवान को अरुपन करना है, तो इस प्रकार हम भप्तियों को जानेंगे, तो कृष्ण भगवान कह रहे हैं कि यह सारे चीजे हैं, और तुम कहीं भी निवसित होगे, उसका मैं ग्यारंटी देऊंगा कि तुम्हें अल्टिमेट सिध्धी मिलेगा, पुर्वन सिध्धी मावापेशी, मैं करवाँगा तु तुम अपनी चिंता मत करो, ये चार पांच चीजों में से कहीं न कहीं अपने आपको सिध्ध करो, तो आप भी अपनी निजी जिवन में देखना चाहिए कि हम कहां सिध्ध हो सकते हैं, कर्मफलत्यागी या कर्णी या विधी विधानों का पालन कर सकते हैं, या हम पूरी तो कहीं भी आप रहेंगे तो एक स्थर से उन्चे स्थर पर जाने का प्रयास किजिए लेकिन कहीं न कहीं निवसित होना जरूरी है तो और ये कारे करते समय और भी कुछ गुणों का हमें डेवलप करना है कुछ क्वालिटी इसको डेवलप करना है ताकि हम भक्ति योग में निवसित रह सके वो quality कृष्णा भगवान आगे चलके बता रहे है 13th श्लोका से 19th श्लोका तक ये सारे गुनों का भगवान ने वर्णन किया है जो मैं भी पढ़ के आपको सुना सकता हूँ 13th verse अद्वेश्टा सरवभूता नाम तो किसी भी जीवात्माहूं से द्वेश्मत कीजिए निर्ममो मिस ममम मेंस मेरा है निर्ममो म मतलब ये ममम कार मेरा है ये भाव में त्या कर दो अहंकारी मत बनो सम सुख्येश्व सम दुख्छ सुक शमी दुख और सुक की सिति में समान्भाव बनायाय रखो संतुष्टा सततम योगी जो कुछ भी आपको कृष्ण भगवान की कृपा से मिला है उससे संतुष्ट रहो यतात्मा धृड़निश्चेया और मन में भक्ति योग में बढ़ने में धृड़निश्चेयी रहो योमत भक्तिया समय प्रिया है ऐसे भक्ति लोग मुझे ज़्यादा प्रिया होते हैं तो पहले बताएगे चार पांच तो स्तर है वो स्तर में जो कोई भी भक्ति है और उनके ये सारे जो कोई भी गुन है ऐसे भक्ति करने वाला कृष्ण भगवान कह रहा है, मेरे लिए प्रियह है भय तता चिंता में समभाव रपता हो वो मुद को बहुत प्रिया है तो जब भी आप भप्तियों में जुड़े है तो यह देखना चाहिए कि हमारे वज़े से दूसरे लोग कस्ट में नहीं रहना चाहिए अन्नेसेसरी किसी को दुख नहीं पहुचाना चाहिए और कोई और अब भब पहुचाना चाहिए और भय फीर और एंग्जाइटी से हमें दूर रहना है अना पेक्षा सुचिर दक्षा उदासी न गतोव व्यतहां सर्वारंब परत्या कि योमद भक्त समय प्रिया तो कैसे-कैसे गुन हमको करना चाहिए अनापेक्षा अनापेक्षा मतलब वड़ी से न्यूट्रल मतलब ज्यादा इच्छाए नहीं रहना चाहिए हमेशा यह सोचना नहीं चाहिए कि कोई मुझे यह लाकर दे देगा वी शुड़ी न्यूट्रल उतना आसकती भाव नहीं रहना चाहिए सुची मतलब प्यूर रहना चाहिए दक्षा मिस एक्सपर्ड एक्सपर्ट मतलब अपने कारियों के करने में हम निपुन रहना चाहिए अनापेक्षा सुतिर दक्षा उदासीन गताव व्यतहा यह जो भौतिक परिक्रिया है उसे हमें मुक्त रहना चाहिए फ्री फ्रम ओल पेंस और सर्वारंब परित्यागी कोई कारिय करते है तो उसका फल को परित्यागी रहना चाहिए यह नहीं सोचना चाहिए कि यह कारिय कर रहा हूँ तो मुझे इसका फल मिलना चाहिए बहुतिक material activities के बारे में कह रहा है भगवान बहुतिक कारिय के बारे में कह रहा है जो ना कभी हर्शित होता है ना शोख करता है जो ना तो पच्चताता है ना इच्छा करता है तथा जो शुब तथा आशुब दोनों प्रकार के वस्तोन का परित्याग कर देता है ऐसे भक्त मुझे अठ्यनत प्रिय है तो देखिए कभी-कभी बहुती चीजे हमको मिल जाती है हमें बोनस मिल जाता है लॉट्री लग जाता है बहुत हर्शित हो जाते है या कोई-कोई हमारा मित्र बंदू जो कुछ भी हमारा निकर्तम लेखती है वो कभी देहत्या कर देता हैं हम शोख में रह जाते हैं अत्य शुब A-शुब मतलब क्या है? कोई कोई बोलता है आज शुब दिन है तो क्या भगवान का अर्चना नहीं करना चाहिए ऐसा कुछ नहीं है किसी भी शुब और अशुब दिन की चिंता करने की जरूरत नहीं होती है। तो ये शुबा शुब फलित्यागी है। अच्छा दिन है, बुरा दिन है, ये कार्ये करो, मत करो, ये सब चीजों में तुम मत पड़ो। और भी है आगे जाकर। कुई आपका अप्मान करता है या आपको अप्मान कि गरता है। कुई आपका अपमान करता है या कुई आपको मान देता है उसमें भी आप समान द्रिष्टी देखो ऐसा नहीं कि अगर विंटर सीजन आ जाये तो लोग सोचने लगे कि देखो अभी ठंडी का माउसम है लेट उठेंगे मंदिर जाने के जबरत निय सुबा सुबा ऐसे नहीं रहना चाहिए शीतोष न मतलब गृष्मृतु हो या कोई भी रूतु हो समान भाव से जीवन जिना चाहिए समा संग वर्जितहा तुल्य निंदा स्तुतिर मौनी किसी की निंदा मत करो किसी की निंदा करने से आचाहिए कि तुम शांत रहो किसी भी परिष्टिती में तुम शंतुस्तिर हो अनिके सिथा मतिर बुद्धिमान से में प्रियो नहा ऐसे अपने बुद्धी को उप्योग करके भक्तियोग के में लगोगे तो ये वेक्ति मुझे बहुत प्रिय होगा तो इस प्रकार क्रिश्ण भगवान ने अपने भक्ति योग में क्या क्या करना चाहिए, कौनसे कौनसे गुण अपने में बढ़ाना चाहिए, कौनसे कौनसे कार ये कर सकते हैं, योग के विधी विधानों को समझ सकते हैं, विधी विधानों का पालंग कर सकते हैं, तो ऐसे तुम भक्तियोग में जुड़े रहो है अर्जुन और यही श्रेष्ट है यह मत सोचिए कि इसको छोड़कर कोई और योगा श्रेष्ट है कोई-कोई आप देखेंगे कोई-कोई-कोई योगी वेक्ति ऐसे रहता है कि आपको चार साल पांच साल तक योगा सिखाता ह कि अब ना कैसे पकड़े रहो थो ऎसे अंदर लेना चाहिए भोत कुछ स्का देता है लेकिन कृष्ण भगवाद की बारे में कुछ नहीं कहता है भगवध professionals लेकिन जो प्रिलीम्णरी मतलब जो बहुत ही preliminary चीज़ है उसी पर आठके रहता है अपने इंद्रियों को सैयम करने के लिए आपको ऐसे पदमासन में बैठने के लिए अनुरोध करता है और उसी को चार साल तक सिखाता है कि कैसे straight बैठना है तो यह सब चीज़े definitely beneficial है लेकिन भक्तियोग के directly कारे करना उससे कही सारा चीज महत्तुपून है मैं एक उधारन देता हूँ अगर कोई आपको बाइक चलाना सिखा रहा है गाड़ी दो दो पहिया दो वाहन चालक सिखाना चाहता है तो जैसे आप वो आपके पास वो सिखाना शुरू कर देता है वो बोलता है देखो जैसे तुम बैठ गया ना तो देखना चाहिए कि आइना ठीक से लगा हुआ कि नहीं या जो क्या बलते हो चोक सही से लगा हुआ कि नहीं यह देखना चाहिए तो वो ठीक है, वो सिखाया है, वो ठीक है, that is good, it is beneficial, benefit है बोलके नहीं, लेकिन गाड़ी को कैसे balance करके आगे बढ़ाना है, गाड़ी वो ही सिखाया है, सिर्फ आइना कैसे set करना है, गाड़ी को साफ करना सिखाया है, लेकिन गाड़ी का मुख्योपियों के है, आप गंतव् करना जरूरी है, और सीधे बैठे रहना जरूरी है, ये सब कार्य करना preliminary है, लेकिन मुख्य चीज क्या है, कि आपको कृष्ण भगवान से जुनना है, ये अगर कोई नहीं सिखाता है, तो आप कितना भी योगा कर लिजी आपका, योग में preliminary stage में ही रह जाएंगे, तो मैं आज का ये जो बारवे अध्या का जो 20th श्लोक है, जो आखरी श्लोक है, उसको एक बार चर्चा करके एक और बार summarize करेंगे, तो क्रिश्ण भगवान फिर से आश्वाशन दे रहे है अर्जुन को, कि मेरा भक्तियोगी श्रेष्ट है, ये तु धर्मामृतम इदम यतोक्तम परिवपासते, शद्धाधाना मत परमा भक्तस्ते तीव में प्रियाहा, तो क्रिश्ण भगवान कह रहे है, जो इस भक्ति के अमरपत का अनुसरन करते हैं, और जो मुझे ही अपना चरम लक्ष बनाकर श्रद्धा सहीद पूर्ण रूप में सनलगने रहते हैं, वे भक्त म मुझे अथ्यादिक प्रिया है, तो क्रिश्ण भगवान कह रहे है, भक्ति लोग ही मुझे प्रिया है, वही श्रेष्ट है अरुजन, तुम इसके अलावा कोई और कालिय करने का या किसे के अलावा कोई और योग करने का प्रयास मत करोगा, तो मैं अभी सिर्ष समराइज क करूंगा कि हमें क्रिश्ण भगवान ने थोड़ा डरा दिये थे अर्जुन को कि देखो ये मेरा विशाल रूप है तो तब जाकर बारवे अध्याई का भूमी का बनता है कि बारवे अध्याई में तो तब जाकर भक्तियोग क्या है, मेरे भक्त लोगों का गुन क्या है, कैसे तुम मुझे प्राप्त कर सकते हो, कृष्णा भगवान ने आठवे श्लोक से बारवे श्लोक तक उसका वरणन किया है. मैं एक बार फिस्ते संशिप्त में काऊंगा, सर्वप्रतम क्रिष्णा भगवान ने कहा, कि मुझे में बुद्धी का निवेश करो, बुद्धी का निवेश नहीं कर सकते हो, तो नेक्स्ट है भक्तियोग के विधी विधाना उनको पालन करने का प्रयास करो, वो भी नहीं कर करके हम आगे बढ़ने का प्रयास कर सकते हैं, और कई सारे भक्तों के गुणों के बारे में कहा है, जैसे समद, दुख्येश व्षू, अजवेश्टा, किसी को दुवेश मत करो, किसी को परेशान मत करो, सभी शत्रु और मित्रु, जो कोई भी आपके शत्रु है, मित्र है, जो लोग आपको शत्रु या मित्र मांते हैं, उनके प्रती समानभावना रहुआ। तो इस प्रकार हम भक्तियोग में आगे बढ़ सकते हैं और ये डारेक्ली भक्तियोग है, डारेक्ली कृष्न से हमें जोडता है। तो आज का सत्र में यही समाब करता हूँ, आपको किसी को प्रशन पूछना है तो आप पूछ सकते हैं टाइप कर सकते हैं मैं आपको अन्म्यूट करने का ओप्षन विकल कर दिया हूँ तो आप अन्म्यूट करके प्रशन अपना पूछ सकते हैं अरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 कृष्ण हरे क्रिष्णा किसी का प्रेश्ण है तो पूछ सकते हैं हरे क्रिष्णा अगर किसी का प्रेश्ण है तो आपने आपने आपको अन्म्यूट करके पूछ सकते हैं प्रभुजे तो प्रभुजे तो किसी का प्रेश्ण है तो आप पूछ सकते हैं प्रभुजे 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 प् मितला को दीन में तीन भी हो गया तो कोई दिगकत नहीं है पुरे भक्तियोग का यही सीक्रेट है जहां से तुम जितना आगे बढ़ सकते हो उतना धीरे धीरे बढ़ो जैसे हम छोटे बच्चों को जब सिखाते हैं कुछ भी सिखाते हैं अगर छोटा बच्चा कुछ कर नहीं पाता है फिर भी हम उसको तिरस्कृत नहीं करते हैं बोलते हैं ठीक है तुम यह नहीं कर पा रहे हैं तो यह करो जैसे हम कोई भी माता पिता एक छोटे बच्चे का केर लेते हैं भले वो छोटे बच्चे का किस्तर कोई भी हो उसी परकार भगवान भक्तों का केर लेते हैं कि तुम इतना उन्चा सर पर नहीं जा सके ठीक कहीं भी जहां सित हो वहीं पर सित रहो और आगे बढ़ने का प्रयास करो यह रिष्टा होता है भक्तियोग में भगवान और भक्तिका और किसी का कोई प्रश्न है ठीक है अगर किसी का प्रश्नी नहीं है तो हम आज का सत्र यहीं पर समाप्त करते हैं और सभी लोग एक बार मेरे साथ हरे कृष्ण महामंत्र का उच्चरन कीजिए हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे रे आप लोगों का आजबभारी हूँ कि आप अपना सुबह सुबह का समय जो बहुत ही important समय होता है अपना समय निकालकर भगवान की भगतियोग में या भगवध गीता का सार समझनी में प्रयास में लगे है इसी प्रकार जुड़े रही है और भी हमारे सत्र आगे है 13 से लेकर 18 चाप्टर तो अभी 2 थढ़ हो गया भगवंद गिता दो तीहाई भाग हो गया है 12 चाप्टर मिल्स पहले 6 चाप्टर 1st थढ़ी एक तीहाई भाग है 17 अजहै से लेकर 12 अजहाई एक तीहाई भाग है और इससे आगे दूसरा थर्ड भाग है भगवत गीता का तो इसी प्रकार जुड़े रही है भगवत गीता में और आगे चलकर हमें बहुत सिर्फ अठारा अध्याय ने उसके बाद में भी और सारे कई सारे हमारे कारीक्रम रहेंगे भगवत गीता के बा झाल झाल